यह पीपल गुड मॉनिंग गुड इवरें गुड आस्तून जो जब वीडियो देख रहा हम सब के लिए कैसे आसे ब्लोग बैठे एक बाट फिर से ताहरा हम लोग करने वाले हैं हमारा पेपर नमबर 2 जो मेनेजमेंट का पेपर नमबर 2 है उसकी यूनिट नमबर 1 जिसका नाम है बिजनस मेनेजमेंट एड़ इकनॉमिक्स इसके चेप्टर नमबर 9 को रिवाइस मैंने आपको बोल साथ के साथ ही आपका सलेबस भी होता रहे हैं आपके रिविजन ज्याव साथ किसा होती रहे तो हम लोगों ने वह इनफेशन टोपिक जो है चेप्टर नम्र 9 का उसके बार टॉटल मिलाके हम लोगों ने एन्टेट का paper होना है अगर आप उसकी तयारी कर रहे है management से या फिर commerce से तो आपको बताना चाह根गा कि उसके लिए हम लोग online batch provide करवाते हमारे online batch के अदर हम लोग provide करवाते paper no. 1 and has paper nom. 2 management as always by one paper number toboat commerce डोर्पोन हमारा वीडियो लेक्ट्शम्र मिलेगा हर यह बूक है तो इसी तरीके से पूरे management का जो course आपका code number 17 उसकी 10 किताबे ऐसे ऐसे आपको जो है मिलने वाली है तो यह बूक है लगब एक सौसी पेज की बूक है इसके अंदर हमने unit number 1 पूरी की पूरी समराइस की हुई है ओके इसी तरीके से आपको पूरा पूरा पेपर 1 एसे पेपर 2 वीडियो लेक्चर स्टडी मेटियल रिवीजन करने के लिए रिवीजन की वीडियो प्लस में प्रैक्टिस करने के लिए प्रैक्टिस की तो inflation is the rate of increase in price over a given period of time ठीक है जी इसको बोलते हैं हम लोग basically क्या inflation या जनरल इंक्रीजन प्राइस एंड फोल्न पर्चेसिंग वेल्यो फ मनिया आपको मैंने बता है कि अगर inflation बढ़ता है चीजों की rate बढ़ते है तो इंसान की जो पर्चेसिंग पावर है वो क्या होती है कम होती है तो inflation का मलब हमने पढ़ा था इंफेशन का मलब जो है वो क्या persistent rising general price level ठीक है जी इसके बाद फिर हमने पढ़ा था कुछ एक इसकी जो डेफिनिशन तो इसका मलब यही था कि by inflation we mean a time of जरनली राइजिंग प्राइसिग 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 वह लगातर क्या हो रहे है बढ़ रहे है बढ़ रहे है इसके बाद में फिर हमने पढ़े टाइप टाइप के नाम पर सबसे पहला था on the basis of control एक ता गोर्मेंट बीच में इंटरफेर नहीं करती है तो उसको बोलते हम लोग क्या open infection दूसरा के अन्दर गोर्मेंट करती है बढ़ते इंटरफेर करने का काम करती है तो गोर्मेंट क्या करेगी आज की लेट में control बढ़ा देगी और बात माइन जब rate कम हो जाएंग तो control को क्या कर देती है तो उसको बोलते हैं हम लोग क्या सुप्रेस इंफेशन इसकी बाता है उन्द बीसे प्लिटिकल कंडिशन एक ता वो टाइम जगड़े के कारण जो है वो क्या होता है जब जगड़ा होता है हमारे देश का दूसरे देश के साथ जगड़ा हो गया तो मैजोर्टी जिससे क्या होता है कि आम जंता के लिए आक क्या करेंगी जिससे डिमांड ज kennen का काम करेगी जिसके लिए गवर्नमे और वहां पर कई बार जो हो फांदी और सुब्र pagan करेगी और जिसके लिएיך करती है डिपस्पर फईनने के करती है अब आपको मैंने बताया था multiplier effect होता है इसके अंदर economy के अंदर एक बंदे का खर्चा दूसरे बंदे की क्या होती है इंकम होती है तो जब गवर्मेंट खर्चा जड़ेगी तो आम जंता की होता क्या है आम जंदा के पास में जो है वह मनी का फ्लो बढ़ जाएगा और इनफेशन बढ़ जाता है इसके बाद अगर बात करते हैं हम लोग classification on the base of rate of inflation एक होता क्रिपिंग क्रिपिंग बोलता है लो इनफेशन जब आपका जो रेंज है इनफेशन की वह किसके अंदर हो सिंगल डिजीट में होती है तो उसको बोलते हैं क्रिपिंग तो हमारा दस सालों के अंदर जो इनफेशन है वह मालो एक परसंट दो परसंट तीन परसंट जो है वह बढ़्चार्ण के एक कसरे ऑड़ने तो इसको बोलते है या पिंग जंपिंग और एक साल के अंदर को आपको देखने को मिलेगी 80 से 100% यह आपको देखने को मिलती है तो उसको बोलते हैं आप लोग क्या रनिंग याउड कौन सा और है इसको बॉलते है इन्फलेशन जब अगर किसी एग पडिवर सेक्टर के अंदर ही आपको महंगाई देखने को मिलती है उसको बोलता है sectoral या sporadic inflation और अगर पूरे countrywide अगर मालीजे चीजों के rate जो हो लगातार भटरें तो उसको बोलते हैं हम लोग क्या comprehensive ठीक है जी अगर मालीजे जो ट्रेड यूनियन वाले जो है अगर वो वेजिस को क्या कर लिए बढ़ा लिया तो उससे cost of production क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा जिसकी होजा से rate जो हो क्या होगे बढ़ेंगे तो अगर मालीजे prices बढ़ रहे हैं due to increase in wages तो उसको बोलता है वेज इसके अंदर क्या करती है अपने money supply को बढ़ाने के लिए खर्चा बढ़ा देती है जिससे क्या होगा आम जंदा के पास में पैसा आएगा जिससे होगा क्या वो डिमांड जादा करेंगे और जो है rate जादा होंगे और इंफेशन जादा बढ़ेगा एक उसके अंदर एक तर price level जो है वो लगातार क्या हो रहा है बढ़ रहा है तो ऐसी situation को बोलते हैं हम लोग क्या stack inflation ठीक है जी इसके लावा फिर मेजरिंग से पहले मैंने कुछ अलग से point आपको और करवाए थे जिसके अंदर हमने पढ़ा था एक तर दिमांड पूल इंफेशन क्या होता है बिसीक इंपूट के कोस बढ़ने पर प्राइस भी क्या होगे बढ़ेंगे जिसकी वजह से वह क्या होगा मैंगाई बढ़ जाएगी तो उसको बोलते हैं कोस्पुश इंफेशन एक उतार बोल्टल ने बोटल ने के अंदर जब आपकी सप्लाई जो है वह लगातार क्या हो जाए क इसको बोलते हैं बोल्टल ने के इसको क्या किया क्या क्या है और यहां पर इंडिया के अंदर हमने इनको भी क्या किया क्या क्योंकि यह बेसिक लिए इंडिया के अंदर जो इंफेशन आपते हैं उन्दा बेसिदों इसलिए इसको जदा अच्छा इंडिकेटर इंडिया के अंदर नहीं माना जाता है इसके अंदर इंफ्लेशन गैप हमने पड़ा था जब जब क्या होता है जी आपका जब टोडल गोर्मेंट इस जब जाद है तो इसको बोलते हैं उसकी जासे जो गैप राइस हो जाएगा उसको बोलेंगे डिफ्लेशन इंडिके फिलिप कर जो है वह आपका ट्रेड अफ बताता है बिटीवीन दा इन्फेशन एंड अनेम्प्लेशन बड़ेगा तो अनेम्प्लेशन के कम होने पर अने जो है वो क्या करती है higher level of economic growth पहुर्चने के लिए ग्रोफ जदा करना चाहते है जिसके लिए जादा करता है जो है वो इन्फेशन करेंगे इंदर बढ़ेगा क्योंकि चीजोंकर रेट जवो होते हैं बढ़ जते क्योंकि डिमांड बढ़ती है तो उसको बोलते हम लोग कहा सा GDP deflator ओके अब पहले दोनों के अंदर difference देखते हैं CPI में WPI में क्या difference था तो वो हमने cover किया था आए देखते हैं सबसे पहले WPI WPI की बात के दिसका full phone जो है वो है wholesale price index CPI का consumer price index मतलब WPI के अंदर हम जो inflation check करते हैं वो करते हैं वो करते हैं mostly all the ministry of static and program implementation WPI जो आपका WPI है उसको measure करते हैं वो goods के बेस्पे measure किया जाता है जबकि CPI जो है वो goods और service दोनों के बेस्पे measure करते हैं measurement of inflation WPI यह वो पहली stage है और जो आपके CPI यह वो क्या है यह आपका final stage है आगे WPI के अंदर price यह वो bear करता है कौन manufacturer या फिर wholesaler इनके तोरह जो price bear करता है उसके बेस पर हम जो है inflation को compute करते हैं जबकि CPI के अंदर हम लोग जो है वो देखते हैं जो price bear करता है कौन consumer आगे number of item covered WPI के अंदर 697 item को cover किया जाता है जबकि CPI जब हम compute करते हैं तो उसमें तीन के डेकर थी CPI, R, CPI, U और CPI, C CPI, R में टोटर मिला के 448 item है और CPI, U में टोटर मिला के 460 item को cover किया गया और नों तोरों को जोड़ देंगे तो बनेगा CPI, C अगर बात करें goods and service covered, जब हम WPI को निकालते हैं तो उस index को निकालने में हम लोग basically fuel, power and manufacturing product को मिस्तमाल करते हैं जबकि अगर बात करूंगा CPI का तो उसको निकालने में हम goods भी लेते हैं और as well as services भी लेते हैं बात करते हैं आगे शुरुआत करेंगे सबसे पहले हम किसको WPI को WPI की शुरुआत जो है वो आज़ादी से पहले की गए थी इंडिया के अंदर मैंने आपको बताया था तो हम लोगों ने 1942 के अंदर पहली बार WPI को निकाला जिसके अंदर हमने बेस येर लिया था साथ बार टोटल अमेंडमेंट हो चुक है 2017 में जो अमेंडमेंट हुआ उसके अंदर हम लोगोंने बेस येर मना सन 2011 बार को पहला और इसके अंदर जो हम इंफेशन जो हम चैक करते है वह करते हैं ओना बेस चुक्स नाइटिस सेवन कॉमोडिडी 697 कॉमोडिटी के ओपनिंग प्रैस 697 commodity के closing price के base पर हम लोग जो है वो क्या करते हैं computation करते हैं ठेक है revise जो आपका WPI था उसके कुछ feature जो है वो क्या-क्या थे आई यह देख रहेते हैं सबसे पहरा इसके अंदर तीन major category बने हुए primary article fuel and power और तीसर कौन सा manufacture product इनके अंदर आने वाले जो आइटम है वो टोल कितनी है 697 इसमें पहले कितनी 666 थी इसके अंदर 199 नगी आइटम को जोड़ा गया और 140 को अटाया गया तो आज की rate में जो यह total जो है वो कितना 697 ओके इसके अंदर जो number of quotation है उसको अभी 52% से क्या कर दिया बढ़ा दिया ओके जब आप WPA को निकालते हैं तो उसके अंदर indirect taxes को prices के अंदर जो हो क्या करते हटा देते हैं ओके इसके बाद में जो है जो item level aggregate है तो यहां पर geometric mean के base पर data को क्या करते हैं compile करते हैं ठीक है WPA के अगर बात करें तो उसके लिए एक निकला है WPFI इसको बोलते है wholesale food price index यह जो है basically इसके दर दो item हम एकसा और निकालते हैं एक है food article और एक है food product तो उनके rate में कितना increment or decrement वो उसको भी अलग से क्या करते हैं compute करते हैं क्योंकि economy जो है वो dynamic nature कि उसमें लगातार change हो रहा है तो हम लोग जो है वो क्या किया उसके हिसाफ से ही अपने system का adopt करने के लिए हमने टी आर्सी लेकर है टी आर्सी का मलब है technical review committee जो क्या करेगी एक नए system को जो है वो क्या करेगी adopt करेगी ठीक है time to time के इसाफ से इसके बाद में फिर आगे अगर हम बात करते हैं तो CPI CPI जो है इसके अंदर basically क्या था अगर हम बात करें CPI पहले चार लेवल के उपर निकालते थी लेकिन 2011-12 के अंदर जो है इसको हमने जो है वो क्या किया चेंज किया तो CPI R, CPI U और CPI C जो है वो तीन लेवल पे जो है ठीक है ठीक है ठीक है पहले जो थे वो चार थे एक ता CPI IW बोल तो consumer price index industrial worker इसके जो base year है वो था 2001 और इसके अंदर total number of item थी 260 दूसरी अगर बात करूँ दूसरा जो आइटम इसमें चार में से दूसरी आइटम थी CPI UNME consumer price index urban non-manual employee इसका जो base year था वो था 1984-85 और जिसके अंदर जो आप आने वाले आइटम थी वो थी 365 तीसरा जो था वो था CPI AL consumer price index agriculture labor इसका जो base year था 1986-67 था और जिसके अंदर आने वाले जो आइटम थी वो किने 260 commodity और जो चोथी आइटम थी CPI RL जिसके अंदर हमने इसको बोला consumer price index rural इसका जो base year था 1983 था और इसके अंदर आने वाले जो आइटम थी वो किने 260 यह हमने देख अरिया था बाद में 2011-12 के अंदर जो इसको रिवाइस किया गया और अब हमने तीन category बनाई एक बनाए CPI Rural Area एक है CPI U Urban Area और एक बनाए CPI C Combine का अब इसके special कहते हैं पहला base year जो चेंज किया गया पहले इसका जो base year था 2010 था 100 पॉइंट को ले करके और इसको चेंज के 2012 किया गया basket of item में जो हम data को compile करेंगे वो करेंगे mmrb के base पर यह आपको मैंने बताया था तीसरा जो इसके अंदर पहले जो category बनी हुई थी वो कितने थी goods की और service की category टोटर मिला के जो है इसके अंदर 5 थे और बाद में इसको बढ़ा के किना करी दिया छे कर दिया तो यह इसको पान, tobacco और यह intoxicant जो है इनको यहां से क्या कर दिया रिमूव कर दिया था इसके बाद एक को जो हो एक अलग सब category के अंदर जो हो क्या किया गया बनाया गया जो हम data को compile करते हैं किसके base पर करते हैं जो PDA system होता है राशन शोग की जो बात करते हैं तो सस्ते दामों पर जो government food जो प्रोवाइड करवाती है individual households को तो उसके rate को भी जो है वो CPI के अंदर हम include करते हैं जब हम CPI निकालते हैं तो हम यह देखते हैं कि rent में क्या रहा तो उसके लिए जो हमारा जो basically हम लोग sample लेते थे ठीक है कि इतने लोग किराये पर रहते हैं उनका किराये क्या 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 ह उसको sample के size को हमने क्या कर दिया डबल कर दिया है जिसके अंदर ठीक है इसके बाद में है आपका यह तो फिर आपको data दे रखा था बस यह ता CPI का ठीक है अब अगर बात करेंगे GDP deflator एक तीसरा यह भी होता है इसको बोलता है GDP deflator इसके अंदर basically हम लोग जो है वो क्या कर करते हैं एक देश के अंदर जितने भी goods का production किया गया या जितनी भी services को क्या किया गया प्रोवाइड किया गया उनका जो total होता है उसको बोलते हम लोग क्या GDP तो पहली बाद जब GDP deflator के थुरू अगर आप इंफेशन आपते तो इसके अंदर imported जो items होती है उनकी value को इसके 100 यह करके आप लोग जो है GDP deflator को निकालतो और इसके base पर आप देखते हों कि country के अंदर inflation का और deflation का जो हो क्या सीन रहा जी सर लो जी यह हमारा chapter number 9 revise भी हो गया तो इसको आप अच्छे से कीजेगा और इसके अंदर हमने पढ़ा है inflation क्या है हमने पढ़ा inflation के types और हमने जो ह इसके method है AKWP, AKCP और एकोंस आपका? AKG आपका GDP deflator है तो total हमने इसके ओपर जो है लगब लगब 40 minute का पहरे lecture था, 40 minute का second lecture था तो 80 minute लगाये थे और उसको पूरे को हमने जो है कोई यह 15-16 minute के अंदर जो है वो क्या कर लिया? revise कर लिया इसी तरीके से हर unit, हर chapter जो है वो आप को मैं provide कर वाँगा, properly पहले, thoroughly हम पढ़ेंगे chapter को, फिर उसकी revision वीडियो भी साथ-साथ करेंगे, ओके? जी सर, चलो, इतना कीजिए, ठेके, इसके बाद आप next chapter जो हो start करेंगे हमारे national income का, ठेके ना, तो मिलते हैं, next section में तब तक के लिए, thank you very much.